हेलो फ्रेंड्स, तो मैं आ गई हूँ एक और अपनी रेसिपी के साथ। मौसम अच्छा हो रहा तो फिर यहाँ पर मैंने सोचा क्यों ना आज बना लिए जाएँ समोसे। समोसे वैसे बनाते तो सभी हैं, लेकिन यहाँ पर मैंने आज बनाए हैं मिनी समोसे। तो समोसे किस किस को पसंद है मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ। तो उसके लिए यहाँ पर मैंने ले लिया था दो कटोरी मैदा और उसमें मैंने हाथों से रगड़ कर अपने डाल दी थी थोड़ी सी अजवाइन। साथ ही मैंने यहाँ पर डाला दो चम्मच घी। आप तेल या रिफाइंड भी यूज़ कर सकते हैं, इससे बाइंडिंग अच्छी होती है। और फिर मैंने धीरे धीरे पानी करके यहाँ पर अपना डो लगाकर हाथों से अच्छे मसल मसल कर लगाकर 10-15 मिनट के लिए रख दिया था। इतने हमारा डो रखा हुआ है, हम अपना मसाला बना लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने पैन चढ़ाकर उसमें डाल दिया था जीरा, ऑयल में लगा दिया था तड़का जीरे का। और साथ ही फिर मैंने यहाँ पर ऐड किए अपने आलू और उसमें मैंने डाले कुछ अपने बेसिक मसाले और साथ ही मैंने यहाँ पर डाली हरी मिर्च। और समोसे थोड़े चटपटे हों तो कुछ अलग ही टेस्ट आता है। तो यहाँ पर मैंने अपने बेसिक मसाले जैसे कि धनिया पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च, काली मिर्च, चाट मसाला और थोड़ा डाला मैंने यहाँ पर गरम मसाला और हल चुटकी भर डाली थी मैंने यहाँ पर हल्दी। और फिर मैंने अच्छे से इसको चला लिया। अब इसको हम 10 से 5 मिनट तक भून लेंगे। उसके बाद मैंने यहाँ पर हरा धनिया डाल दिया था। मेरी स्टफिंग आलू की बिल्कुल तैयार है। अब मैंने यहाँ पर अपना मैदा देख लिया था, मैदा भी मेरा अच्छे से लग गया है। और फिर मैंने अपने हाथों से रगड़ के यहाँ पर निकाल लिए थे कुछ पेड़े। पेड़ों की मैंने बना ली थी लोई। हमें पेड़े ना ही ज़्यादा मोटे लेने हैं ना ही छोटे, क्योंकि यहाँ पर हमें मिनी समोसा बनाना है। फिर मैंने इसको बेल लिया था और चाकू की सहायता से यहाँ पर मैंने इसको दो पार्ट में डिवाइड कर लिया था। फिर मैंने अपनी उंगलियों पर लगाया वाटर और सारे में मुझे अपनी साइडों से कर देना है वाटर अप्लाई। जब मैं स्कूल में थी तो हमारे कैंटीन वाले भैया यही समोसे पाँच रुपए में दो देते थे, काफ़ी टेस्टी बनाते थे। तो आज मुझे उनके समोसे ये बनाते हुए याद आई कि भाई इतने ही छोटे और टेस्टी से समोसे बनाते थे। तो आज मैंने सोचा वही ट्राई करती हूँ मैं भी। वो लेकिन थोड़ा खट्टी मीठी सॉल्ट और छोले भी डाल कर देते थे, बट मैंने छोले नहीं बनाए, यहाँ पर सिर्फ समोसे ही बनाए हैं। तो अब मैंने अपने समोसे सारे बनाकर डाल दिए थे अपने ऑयल में। यहाँ पर मैंने समोसे कम धीरे-धीरे आंच पर ही सेके थे। आप समोसे को जितना धीरे-धीरे आंच पर सेकोगे वो अच्छे से अंदर तक सिकेगा और ज़्यादा क्रंची होगा, ज़्यादा टेस्टी लगेगा, क्रंची होगा तो खाने में। तो मैंने यहाँ पर लो फ्लेम पर ही अपने सारे समोसे सेक लिए थे। ऐसे ही मैंने अपना फर्स्ट बैच सेका और ऐसे ही सेकंड। तो मेरे समोसे बिल्कुल तैयार है, मिनी समोसे। और बाहर हल्की हल्की बारिश भी हो रही है और साथ में मैंने यहाँ पर बना ली थी समोसे के साथ गरम-गरम चाय। तो अगर आपको मेरी ये मिनी समोसे की चटपटी सी रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें।
मैं मिलती हूँ फिर अपनी और ऐसी चटपटी वीडियो के साथ। तब तक आप अपना ध्यान रखिए और मेरी ये समोसे की recipe आप भी ज़रूर ट्राई करिए और इन्जॉय कर सबको बनाकर खिलाएं। Bye bye.